हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज के इस नई वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो क्लास ट्वेल्थ के हैं और वो एक छोटी सी पोम जिसका नाम है कीपिंग क्वाइट, इससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनने वाले जो आपके एग्जाम में उसको जानना चाहते हैं तो आज की नई वीडियो आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें आप सभी के लिए जो एग्जामिनेशन टाइप क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे वैसे क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ जिन दोस्तों ने पूरी की पूरी पोम पढ़ी भी नहीं है वो भी इसको अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए आज की अपनी इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, इसमें पूछा गया है what will counting up to twelve, यानी क्या होगा कितने तक काउंट करने तक, ट्वेल्व तक काउंट करने तक। And keeping still help us to achieve, और जो हम ट्वेल्व तक काउंट करेंगे और हमें शांत रहने के लिए जो कहा गया है उसमें हमें क्या मिलेगा। क्वेश्चन आपको ध्यान से समझना है। क्वेश्चन जब आप समझोगे तो इसके आंसर आप पेपर में लिख पाओगे। जब क्वेश्चन नहीं समझोगे तो मैं आप लोगों को ये बता दूं कि अगर आपको आंसर आता भी रहेगा तो भी आप क्वेश्चन को नहीं कर पाएंगे। तो इस पूरे के पूरे पोम के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को समझाते हैं। बाकी अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना, अपने अधिक से अधिक मित्रों तक क्लास के जो ग्रुप्स हैं उनमें शेयर करना और अपने साथ ही साथ में और फ्रेंड्स को भी बताना, क्योंकि आगे भी जो आपके एग्जाम्स होंगे उसमें जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के बन सकते हैं उनको भी हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर पहला, पहली चीज़ तो आपसे पूछा गया है कि आपको ट्वेल्थ तक काउंट करने से क्या होगा और साथ ही साथ हमें क्या मिलेगा जब हम शांत रहेंगे। तो आप आंसर क्या लिखोगे, आंसर लिखेंगे व्हाट द पोएट मीन्स, यानी इसका जो मीनिंग है पोएट का, पोएट का मीनिंग ये है कहने का, to say is that we should stop all our activities for a moments, यानी हमें क्या करना है, हमें अपने जो कुछ क्षणों के लिए, कुछ मोमेंट्स के लिए, कुछ पलों के लिए हमने अपनी सारी की सारी जो एक्टिविटी है वो स्टॉप कर देनी है। एंड डू इंट्रोस्पेक्शन, आपको पता है इंट्रोस्पेक्शन का मीनिंग का मतलब है अपने आप पर हमें संयम रखते हुए बिल्कुल शांत रहना है। और आपसे सेकंड चीज़ इसमें पूछी गई थी कि keep still help us to achieve, और हम जब शांत रहेंगे तो हमें क्या मिलेगा, क्या फ़ायदा होगा इससे शांत रहने का। तो इट विल हेल्प अस, ये हमें हेल्प करेगा किस चीज़ में, to start our activities afresh in better and purposeful manner. जो भी हम काम कर रहे हैं, जो भी हम क्रिया कर रहे हैं, उन सभी क्रियाओं को एक अच्छी तरीके से एक फ्रेश और बेटर पर्पसफुल मैनर में स्टार्ट करने का अवसर देगा। एक एग्जांपल देता हूँ, आप पिछले दो घंटे से पढ़ रहे हैं और पढ़ते पढ़ते आपका सर दर्द होने लगा या फिर कई बच्चों को नींद आने लगती है, तो वो थोड़ी देर हो सकता है बाहर घूम आते हैं, मूवी या कोई वीडियो देख लेते हैं या फिर बुक्स बंद करके हेड डाउन कर लेते हैं, उसके बाद दोबारा से फिर वो उठते हैं और फिर दोबारा अच्छे तरीके से पढ़ पाते हैं। तो जो अपनी बॉडी को या अपने ब्रेन को या बिल्कुल सारी एक्टिविटी को छोड़ कर थोड़ी देर के लिए जब आप शांत हो जाते हो कुछ क्षणों के लिए, तो ये वो क्षण होते हैं जिसमें आपको आपके जो भी गोल्स हैं, अचीव्स हैं, उसको पर्पसफुल मैनर में अचीव करने में आपकी हेल्प करते हैं, हम ये कह सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जाएगा आपके एग्जाम में question number second, do you think, क्या आपको लगता है द पोएट एडवोकेट्स, पोएट क्या कर रहा है, एडवोकेट्स का मतलब है refer the totally inactive and death. क्या राइटर जो हमें ट्वेल्थ तक काउंट करने के लिए, कीप स्टिल होने के लिए कहते हैं, कीप क्वाइट होने की बात करते हैं, तो हमें क्या बिल्कुल शांत या इनएक्टिव हो जाना चाहिए, या फिर हम जैसे कि मर गए हो हमें ऐसा बिहेव करना चाहिए? तो इसका आंसर बिल्कुल नहीं है, नो, हम कहेंगे नहीं। The poet does not say this at all, यानी ये जो हम बिल्कुल ही शांत हो जाएं या बिल्कुल इनएक्टिव हो जाएं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अब यहाँ पर ये बात सोचकर आपको कभी तो राइटर कह रहे हैं, कह रहे हैं जो पॉइंट है इसके, वो कह रहे हैं कि बिल्कुल शांत हो जाइए, बिल्कुल शांत हो जाइए, कोई एक्टिविटी मत कीजिए, लेकिन इसका मीनिंग ये नहीं कि हम मर जाएं। तो ये कॉन्ट्राडिक्शन भी आपका हो सकता है। और साथ ही साथ में वट एवर ही सेज, यानी जो भी वो कहते हैं is is concern connected with life, ये हमारी लाइफ से क्या है, कंसर्न भी है और कनेक्टेड भी है, जुड़ा भी हुआ है, क्योंकि एक्टिविटीज़ जो होती है वो बार बार ही अगर किसी काम को हम काफ़ी देर तक करते हैं तो हमारा जो होता है उस पर करने में इतना ज़्यादा मन नहीं लगता, हम बस कर रहे होते हैं। हम इसीलिए जब हम थोड़ा ब्रेक लेते हैं और कोई नया काम हमारे लिए स्टार्ट होता है तो वो उसमें हम इंटरेस्ट लेकर काम करते हैं कि कुछ गलत ना हो जाए, अच्छे से हो। तो ये भी हमें ध्यान रखना है कि जो भी हमारी कनेक्टेड लाइफ है या जो भी हम एक्टिविटीज़ करना चाहते हैं उसको एक पर्पसफुल या बेटर मैनर में करने में हेल्प करता है। साथ ही साथ ही ओनली सेज, ये ये भी कहता है, says that we should stop our activities for a moment, हमें कुछ क्षणों के लिए अपने जो भी मूवमेंट्स है उसको रोकना है एंड हैव क्वाइट इंट्रोस्पेक्शन, और हमको क्या करना है, बिल्कुल क्वाइट इंट्रोस्पेक्शन करना है। It will help us to restart our activities, और ये हमें हेल्प करेगा क्या करने में, हमारी जितनी भी एक्टिविटीज़ है उसको रीस्टार्ट करने में और एक बेटर और पर्पसफुल मैनर को स्टार्ट करने में। अब यहाँ पर अगला, अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए क्वेश्चन नंबर थर्ड है। इसमें आपसे पूछा गया है what is the sadness that the poet refers into the poem, यानी जो ये पोएम्स है, पोएम है, इसके अंदर जो पोएट है वो क्या कहना चाहता है, सैडनेस से क्या कहना चाहता है। आपको कहना है it is the sadness of never understanding our self, यानी ये एक ऐसी सैडनेस है जो कभी भी हम नहीं समझ सकते। Those who remain all the time busy in worldly activities, ऐसे लोग जो कुछ ना कुछ करते रहते हैं, वर्ल्ड की अलग-अलग एक्टिविटीज़ में लोग इन्वॉल्व रहते हैं और कभी भी वो शांत रहना नहीं चाहते, तो ऐसे लोगों को अपने कामों को स्टार्ट करने में वो हेल्प देता है, जिससे मनुष्य क्या हो सके, बिल्कुल स्टिल हो सके, बिल्कुल शांत हो सके।
और हम जो भी काम करना चाहते हैं, हमारा जो भी मोटिव है काम करने का, उस मोटिव को हम अच्छे तरीके से कर पाएँगे। We can understand our self, हम अपने आप को अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। Only if we stop our all activities, अगर हम अपनी सभी एक्टिविटीज़ को क्या कर दें, रोक दें और बिल्कुल क्वाइट इंट्रोस्पेक्शन करें तो ऐसा हो सकता है। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए नेक्स्ट है, how is totally inactive on earth in the winters month full of life. यानी विंटर के टाइम पे आपको पता है सब चीज़ शांत पड़ जाती है, ठंडी पड़ जाती है, लोग ज़्यादा बाहर एक्टिव नहीं होते। तो यहाँ पर किस तरीके से कहा गया है कि हमें बिल्कुल क्या उस समय की तरह बिल्कुल शांत रहना है। तो यहाँ पर the poet uses the symbolize of earth, यानी यहाँ पर अर्थ ने, पोइट ने अर्थ का एक एग्जाम्पल लिया है और उसमें कहा है, उन्होंने कहा है कि says that in the morning in the winter, सर्दियों के समय the earth seems to be dead, यानी बिल्कुल शांत पड़ जाती है। शांत इसलिए पड़ जाती है क्योंकि जो कोई एनिमल है, बर्ड्स है, तो वो ज़्यादा मूवमेंट नहीं करते, इसीलिए इसे सिंबलाइज किया गया है डेड के रूप में। बट लेटर द स्प्रिंग, लेकिन जैसे ही स्प्रिंग आता है, जैसे ही वसंत आता है, तो it provides, it provide, it proved that the alive, यानी वो मनुष्य जिंदा है। यानी कुछ क्षण के लिए मनुष्य और जो प्रकृति होती है वो थोड़ा शांत पड़ता है, लेकिन जैसे ही स्प्रिंग आता है वो दोबारा अलाइव हो जाता है। ऐसे ही हमें ट्वेल्थ तक काउंट करने के लिए बिल्कुल क्वाइट इंट्रोस्पेक्शन करना है, बिल्कुल शांत रहना है, और ये फिर हम जो एक रीस्टार्ट करेंगे तो वो रीस्टार्ट हमारे लिए फायदेमंद होगा। तो आप सभी को ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what idea does Pablo Neruda wants to convey the poem in his poem. अपनी जो उनकी पोम है कीपिंग क्वाइट में ऐसा क्या कहना चाहती है, वो क्या कन्वे करना चाहती है। The poets want wants to say that we should stop, हमें क्या करना चाहिए, अपनी जितनी भी एक्टिविटीज़ है वर्ल्डली हमें उसे स्टॉप करना है फॉर अ मोमेंट्स के लिए, and do some quiet introspection. पहली वाली लाइन वही वाली जो मैंने आपको फर्स्ट क्वेश्चन में बताया, it will help us to understand our self, ये हमें, हमें अपने आप को समझने में हेल्प करेगी, and then we can start our a fresh better manner and purposeful manner. हम अपनी जो भी एक्टिविटीज़ है उसको फिर क्या कर सकते हैं, अच्छी तरीके से एक फ्रेश और पर्पसफुल मैनर में स्टार्ट कर सकते हैं। इंट्रोस्पेक्शन को करने के लिए राइटर ने किस, पोइट ने किस प्रकार से कहा है, तो यहाँ पर बताया गया है क्वेश्चन, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। What does the poet want, want all, यहाँ पर वांट नहीं, wants all of us to do, यानी क्या कहना चाहती है। The poet wants to, the poet, sorry S नहीं आएगा, the poets wants us to stop our all activities for a moment, हमें अपनी सारी एक्टिविटीज को क्या करना है, बंद करना है, only for as long as we take to count twelve, यानी कब तक, ज़्यादा देर तक भी नहीं, सिर्फ उतने क्षण तक हमें अपनी सारी एक्टिविटी को रोकना है जब तक हम ट्वेल्व तक काउंट नहीं कर लेते, लाइक बारह सेकेंड तक, तो आप क्या कहोगे? We should keep still and not move any our arms, यानी हमें अपने जो अपने आर्म्स, हमारी भुजाएँ, हमारी बाजू, हमें बिल्कुल भी मूवमेंट नहीं करनी उसमें। वी शुड रिमेन साइलेंट, हमें बिल्कुल साइलेंट रहना है and not say anything while we are sitting still, यानी जब भी, भी हमें जुबान से भी कुछ नहीं बोलना और बिल्कुल शांत रहना है। अब यहाँ पर पेपर में क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि ट्वेल्थ तक ही क्यों काउंट करने के लिए कहा गया है, क्योंकि घड़ी में केवल बारह ही बजते हैं, बारह ही मंथ होते हैं। अब ये कह सकते हो कि इन दो रीजंस की वजह से जो पॉइंट है उन्होंने ट्वेल्थ तक ही काउंट करने के लिए कहा है। आपको ये भी याद रखना है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपसे भी के लिए पूछा है, what does the poet mean when he says now we will count to twelve and we will all keep still. पर सेम क्वेश्चन पहले वाला है, तो आपसे यही क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। एक सॉल्ट गैदरर्स के बारे में पूछा जाता है, फिशरमैन के बारे में पूछा जाता है। मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहली बात तो क्वेश्चन ये पूछा जाता है, what does the poet say about fisherman. Fisherman को भी कहा जाता है कि आप शांत रहिए, बारह तक काउंट कीजिए और आपको उन ट्वेल्व सेकेंड के लिए किसी भी जो है वेल को या फिर जो फिश है उसको हार्म नहीं पहुंचाना। यहाँ पर the poet says the quiet introspection will bring about the change in the outlook of fisherman. They would no longer harm whales out of their greeds, यानी अपने लालच के कारण वो वेल्स को कभी नुकसान नहीं पहुंचाएँगे और फिशरमैन को भी शांत रहने के लिए कहा गया है। और जो फिश भी है वो अपने आप को उस समय सर्वाइव करने की कोशिश करेगी, ये आपको याद रखना है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, what does the poet say about the gathering salt. Salt gathering के बारे में इन्होंने क्या कहा है, in his greeding the collect and more salt. पहली बात तो यहाँ पर बताया गया है कि व्यक्ति जो अपने हाथों से सॉल्ट को गैदर करते हैं, इकट्ठा करते हैं, तो उससे जो आदमी है उनके हाथों को हर्ट पहुँचता है, क्या पहुँचता है, नुकसान पहुँचता है, चोट लग जाती है या कट जाते हैं, ऐसा कुछ हो जाता है। If he spreads a few moments for a quiet introspection, अगर वो भी बिल्कुल शांत हो जाएँगे तो ही विल रियलाइज, उनको भी रियलाइज होगा कि उनकी उन ग्रीडी हरकतों की वजह से, यानी जो लालची वाली हरकतें हैं उनकी, काम करते रहना करते रहना या मजबूरी में किसी भी तरीके से, तो वो उनके हाथ जो है वो हार्म नहीं पहुंचेंगे और उनको उनका केयर भी करने का एहसास होगा। तो आप सभी को ये ध्यान रखना है। ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो इस चैप्टर से आपको करने हैं। एक क्वेश्चन ये भी इंपॉर्टेंट है जो आपके पेपर में पूछा जाता है, what does the poet say about those who prepared green wars. Green wars के बारे में भी पूछ लेता है, तो आप बोलोगे the poet says that there are people who enjoy making wars. कुछ यहाँ पर ऐसे लोग भी हमारी सोसाइटी जो युद्ध को, लड़ाई झगड़ा को बढ़ाने में बहुत ज़्यादा उनको मज़ा आता है। They wants to win victories even if they are not survival. बहुत से लोग ऐसे हैं जो केवल जीत चाहते हैं, चाहे वो आगे उस जीत को देखने लायक जिंदा बचे या ना बचे, लेकिन बहुत से लोग ऐसे हैं जो केवल जीत ही चाहते हैं। द पोएट सेज, इसलिए द पोएट है वो कहना चाहती है that these people will stop making wars, इसीलिए ऐसे लोगों को जो है वॉर करना बंद करना पड़ेगा।
If they will can take out something for a quiet introspection, और वो कुछ क्षणों के लिए अगर वो क्वाइट इंट्रोस्पेक्शन करेंगे, they will then look up on the all others as the enemies, और ऐसे समय में कोई भी जो दूसरे लोग हैं उन्हें एनिमी नहीं दिखेंगे और हर कोई अपने भाईचारा या सबके बीच में जो दुश्मनी है वो खत्म हो जाएगी और सब एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहेंगे। यहाँ पर आप ये जो तीन क्वेश्चन अभी आपने पढ़े, चाहे एक तो who prepare green wards, green wards के बारे में, या फिर सॉल्ट गैदरर के बारे में, या फिर हमारा फिशरमैन, इसमें जब क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाए कि इस चैप्टर यानी इस पोम से हमको क्या सीखने को मिलती है, आपको यही तीनों की तीनों चीज़ें बतानी है और जो आपने ऊपर से पढ़ा है इसके अलावा और कुछ भी आपको इसके अंदर नहीं बताना। तो इसके अंदर ये सारी के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। अगर आप लोगों को क्वेश्चन पसंद आया, अब वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक करें और साथ ही साथ में हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। बाकी मिलते हैं हम आप सभी से अपनी अगली वीडियो में।